फिर्स्ट कम्लिट होगे हमारा कोशन अब उसके बाद हम कोशन अब फिर्स्ट कोशन देख रहे हैं जिसमें बोला गया है find the value of falling determinant ठीक है तो इसमें फिर्स्ट कोशन दिया है mod के अंदर आपको minus 1, 7, 2 and 4 ऐसे 4 numbers यहां पर दिये चलो देखते इस कोशन को solve करें first of all यह determinant है इसी लिए हम यहाँ पर capital D लिखेंगे value को substitute करेंगे so minus 1, 7, 2 and 4 आपको 4 elements मिल रहे है इस कोशन को हम solve करें same हमारा जो pattern रहेगा यहाँ पर same रहेगा इसमें कुछ भी changes नहीं यह 4 उबर चला जाएगा and यह 2 अगें उबर चला जाएगा तो यहाँ पर equations क्या बनेंगे ज़रा focus कीजेगा minus 1 into 4 minus 7 into 2 so your answer is minus 4 minus 7 to 14 so अब देखेगा यहाँ पर दोनों भी जब minus होंगे तो इन दोनों का addition होगा बर दोनों के sign addition के बाद आपको minus में मिलेंगे अगर इन दोनों में से कोई एक number भी negative और एक दूसरा positive होता तो इन दोनों के बीच में क्या होता subtraction होता तो देखेगा इस topic को हम समझने के लिए इन दोनों का addition करते है तो यह कितने हो जाएंगे minus 80 तकरीबन यह इस exercise के वाले questions बहुत इजी है और यह हमारा question number second का first question complete हो गया Is that clear ? क्लियर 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 क्लियर